इस वीडियो में बात करेंगे share market एप्लीकेशन जो कि एक फ़ोन पे का एप्लीकेशन के द्वारा जारी किया गया है। इस एप्लीकेशन को आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले हमने आपको बताया था कि share market एप्लीकेशन को आप किस तरह से अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं या फिर इनके चार्जेस के बारे में हमने आपको बताया है। इन दोनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर आप उन्हें चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं share market एप्लीकेशन को किस तरह से यूज़ करते हैं। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देखेंगे कि सबसे पहला ऑप्शन आता है सर्च बॉक्स का। इस सर्च बॉक्स पर आप जब भी क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर स्टॉक, एटीएफ या फिर इससे कोई भी जानकारी ले सकते हैं। जैसे कि हम इस पर क्लिक करेंगे और हम चाहते हैं कि आप यहाँ पर आईसीआई बैंक का जो स्टॉक है उसको बाई करना चाहते हैं तो सिंपल सा आपको आईसीआईसीआई लिखना है। इस तरह से लिखेंगे तो आप देखेंगे कि आपके सामने आईसीआई बैंक के जितने भी जानकारी हैं वो यहाँ पर दिखाई जाती हैं। यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा ऑल का, स्टॉक का, ऑप्शन चैन, फीचर्स और एटीएफ वगैरह का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है। मान लीजिए हमें जो पैसा लगाना है वो सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा स्टॉक का और हम चाहते हैं कि स्टॉक आईसीआई का स्टॉक है जो बाई करना है तो आपको स्टॉक पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर आईसीआई के बारे में जितने भी स्टॉक यहाँ पर ओपन किए गए हैं एनएसई बीएसई के अंदर वो दिखाए जाते हैं। सबसे पहले आपको officially S ICI bank LTD का यहाँ पर आपको स्टॉक मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। पर नीचे आपको बाई और सेल का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो चलिए जैसे हम बैक करते हैं इसके बारे में हम पूरी डिटेल से बात करेंगे। बैक जाते हैं, इसके बाद ऑप्शन मिलेगा हमें नीचे ऑप्शन मिलेंगे इनके कुछ फीचर्स के। जैसे कि सबसे पहले फीचर्स के बारे में हमने बताया है आपको, जैसे कि स्टॉक के बारे में। तो आप स्टॉक पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने अलग-अलग सेक्टर के स्टॉक यहाँ पर दिखाए जाते हैं। अगर आपको सर्च में नहीं आते हैं तो आप सर्च स्टॉक पर क्लिक करेंगे और आपके सामने ब्राउज बाय सेक्टर वाला ऑप्शन आता है। आप चाहें तो यहाँ से भी सर्च कर सकते हैं, पर आप यहाँ पर चॉइस कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको बैंकिंग लाइन का स्टॉक देखना है तो सिंपल सा आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है बैंकिंग एंड फाइनेंस का। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर जितने भी बैंकिंग एंड फाइनेंस से जुड़े हुए जो स्टॉक ओपन है एनएसई बीएसई के अंदर वो दिखाए जाते हैं। आप देखेंगे जितने भी यहाँ पर बैंकिंग लाइन है वो इनका सभी का स्टॉक यहाँ पर दिखाया जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पर इनका नाम दिखाया जाता है। इसके बाद यहाँ पर इनका प्राइस है। अगर ये रेड कलर के अंदर दिखाते हैं तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर अभी इसमें लॉस देखने को मिलेगा। अगर ये यहाँ पर ग्रीन देखने को मिलेंगे तो आपको यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिलेगा। साथ में आप यहाँ पर देखेंगे तो माइनस के हिसाब से आपको देखने को मिलेगा। तो यानी कि माइनस का मतलब है कि आपको यहाँ पर आज के दिन साठ रुपये का जैसे लॉस देखने को मिल रहा है। और ऊपर देखेंगे तो एल आई सी हाउसिंग के अंदर हमें प्लस के अंदर छः पॉइंट चालीस पैसा का प्रॉफिट देखने को मिलेगा। यहाँ से आप इस तरह से भी देख सकते हैं। दोस्तों इसके बाद आपको ऑप्शन मिलेंगे, यहाँ से आप जिस भी सर्विस को लेना चाहते हैं, जिस भी स्टॉक को लेना चाहते हैं, अपने मनपसंद यहाँ पर चॉइस कर सकते हैं।
जैसे कि आपको चाहिए कि भाई ऑयल एंड यानी कि गैस का हमें स्टॉक बाई करना है तो सिंपल सा आपको बैक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ऑयल एंड गैस वाला ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर ऑयल एंड गैस के जितने भी स्टॉक आज के टाइम पर यहाँ पर N S C B S E के अंदर रजिस्टर्ड किए गए हैं वो दिखाए जाते हैं। जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्री एलटीडी के अंदर आपको क्या स्टॉक देखने को मिलेगा, ऑयल एंड नेचुरल गैस का, इंडियन ऑयल का, ये सारे जितने भी ऑयल एंड गैस के जो प्राइस हैं वो यहाँ पर दिखाए जाते हैं। अब मान के चलते हैं हमें यहाँ पर रिलायंस के अंदर अपना स्टॉक बाई करना है ऑयल के, इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यही तरीका आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। स्टॉक की कीमत दिखाई जाती है, स्टॉक ने आज कितना प्रॉफिट किया है, कितने रुपए का, जैसे कि छब्बीस रुपये का यहाँ पर प्रॉफिट दे रहा है और अट्ठाईस सौ चौदह रुपये का इस प्राइस चल रहा है यहाँ पर, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर इनका चार्ट दिखाया जाता है, चार्ट को आप देख सकते हैं। चार्ट देखेंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाता है। आप इसे थोड़ा सा टू फिंगर से जूम और आउट कर सकते हैं, जूम इन आउट कर सकते हैं। इसके बाद फैक्टर एनालिसिस कर सकते हैं। अब हमें यहाँ पर मान लीजिए अपना स्टॉक बाई करना है रिलायंस पावर का, तो नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा बाई का। सिंपल सा आपको बाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके बाद प्रोडक्ट टाइप का एक ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने डिलीवरी और इंटरडे का ऑप्शन आता है। डिलीवरी का मतलब कि जो स्टॉक आप बाई करेंगे उस स्टॉक को आप कई दिन या फिर साल तक रख सकते हैं। इंटरडे पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आप जो भी ये शेयर आज यहाँ पर ख़रीदेंगे वो आपको टाइम के हिसाब से यानी कि तीन बजे तक आपको अपना इंटरडे कंप्लीट करना है। अगर इंटरडे कंप्लीट नहीं करेंगे तो इस पर आपको अलग से चार्जेस देना होता है। इसके बाद आपको ऑर्डर टाइप का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि हमने डिलीवरी में अपना बाई करना है। इसके बाद ऑर्डर टाइप का ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पर ऑर्डर टाइप में आपको मार्केट ऑर्डर पर ख़रीदना चाहते हैं, लिमिट ऑर्डर लगाना चाहते हैं, या फिर आप स्टॉप लॉस लगाना चाहते हैं, या फिर आप टारगेट प्राइस लगाना चाहते हैं, वो भी यहाँ पर सेट कर सकते हैं। इसके बाद देखेंगे तो ऑप्शन मिलेगा क्वांटिटी का, यानी कि आप कितनी क्वांटिटी में स्टॉक बाई करना चाहते हैं। सिंपल सा आपको यहाँ पर टाइप करना है, जितने भी स्टॉक आप बाई करेंगे वो यहाँ पर आपको दिखाने होते हैं। नीचे आप देखेंगे तो आपके सामने आपका मार्जिन दिखाया जाता है और एक एडवांस ऑप्शन मिल जाता है। आपको यहाँ पर वैलिडिटी और क्वांटिटी का ऑप्शन भी मिल जाता है। दोस्तों आपको ये नहीं देखना है तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा प्लेस बाय ऑर्डर का, आपको इस पर क्लिक करना है तो आप यहाँ से अपना स्टॉक है जो बाई कर सकते हैं। बाई करने के बाद आप चाहें तो इसे सेल भी कर सकते हैं। नीचे आपको सेल का ऑप्शन मिल जाता है, सेल पर क्लिक करके आप यहाँ पर अपना स्टॉक को सेल कर सकते हैं। सेल का भी तरीका यही है दोस्तों, आपकी मार्केट ओपन होती है तो आप यहाँ पर सेल कर सकते हैं, नहीं तो फिर अगले दिन आपका जो स्टॉक है वो सेल होगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे प्रोडक्ट टाइप है, यानी कि आपने प्रोडक्ट है जो किस टाइप पे ख़रीदा था, इंटरडे या डिलीवरी में। आपको अगर डिलीवरी में बाई किया है तो डिलीवरी पर ही क्लिक करना होगा। इसके बाद ऑर्डर टाइप के अंदर आपको मार्केट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपने जो ऑर्डर लगाया था वो मार्केट ऑर्डर के हिसाब से लगाया, लिमिट ऑर्डर, या फिर आपको इनमें से चॉइस करना है। इसके बाद आपको क्वांटिटी कितनी यहाँ पर अपनी सेल करनी है वो क्वांटिटी आपको यहाँ पर फिल करनी है। जैसे कि मान लिया आज ये आपने यहाँ पर सौ शेयर ख़रीदे हैं और आप चाहते हैं कि उसका पचास शेयर यहाँ पर सेल करना चाहते हैं तो पचास आपको यहाँ पर फिल करने हैं। नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का। नेक्स्ट करने के बाद आपने शेयर यानी कि शेयर को सेल कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जल्दी जल्दी में मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर हम आपको इसमें सारी चीज़ें समझाने वाला हूँ। इसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा ब्राउज बाय कलेक्शन का। आप चाहें तो यहाँ पर अपना कलेक्शन बना सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने ऑप्शन आता है कि वो स्टॉक दिखाए जाते हैं कि जो आज के टाइम पर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, सुपर ट्रेंड दिखाए जाते हैं, ब्रिंग हंट, गोल्डन क्लोजर या रिसेंट लिस्टिंग। जो आपका यहाँ पर रिसेंट लिस्टिंग में क्या है दोस्तों, यहाँ पर वो स्टॉक दिखाए जाते हैं जैसे कि I P Os हैं या स्टॉक हैं जो अभी हाल ही में यहाँ पर दिखाए गए हैं यानी कि चढ़ाए गए हैं। इसके बाद ई टी एफ का ऑप्शन मिल जाता है। ई टी एफ के अंदर आपको क्या है कि यहाँ पर आपको ई टी एफ दिखाए जाते हैं जैसे कि निप्पॉन इंडिया ई टी एफ है। इसके बाद मोतीलाल ओसवाल का जो यहाँ पर एम टी एफ है वो भी दिखाया जाता है। साथ में इनका जो प्राइस है वो यहाँ पर दिखाया जाता है। अगर यहाँ पर ग्रीन में है तो आपको यहाँ पर इसका जो प्राइस है वो यानी कि ग्रीन के अंदर आपको प्रॉफिट है और रेड के अंदर आपको लॉस देखने को मिलेगा। इनके अंदर भी आपको यानी कि बाई और सेल करने का सेम ऑप्शन मिल जाता है। दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है फीचर एंड ऑप्शन का। आपको इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर अपना फीचर एंड ऑप्शन कर सकते हैं। इसके बाद आपको आई I P Os मिल जाते हैं। आपको यहाँ पर बहुत सारे I P O देखने को मिलेंगे। जो भी I P Os आप यहाँ पर बाई करना चाहते हैं सिंपल उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको अप्लाई नाउ का एक ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नीचे ऑप्शन मिलेगा मार्केट का एक ऑप्शन मिल रहा होगा। मार्केट पर आप जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर इंडेक्स दिखाए जाते हैं, जैसे कि हमारा निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स दिखाया जाता है, बी एस ई सेंसेक्स का आपको यहाँ पर यानी कि ग्राफिक दिखाया जाता है। इसके बाद निफ्टी बैंक का यहाँ पर आपको इंडेक्स दिखाया जाता है। लिस्ट का ऑप्शन मिलेगा। वॉच लिस्ट में क्या है दोस्तों, आप यहाँ पर अपना वॉच लिस्ट बना सकते हैं। जैसे कि हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर अपनी माई फास्ट लिस्ट या फिर बैंकिंग लाइन के हिसाब से अपना वॉच लिस्ट बना सकते हैं। सिंपल सा आपको क्या करना है, अगर आपको यहाँ पर अपनी बैंकिंग लाइन में कोई भी स्टॉक ऐड करना है तो आपको ऐड स्टॉक पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको सर्च करना है, जैसे कि आई सी आई पर क्लिक करेंगे तो अब आपका आई सी आई बैंक का स्टॉक है जो यहाँ पर ऐड हो चुका है, यानी कि वॉच लिस्ट में ऐड हो चुका है। अगर आप चाहते हैं इन्हें डिलीट करना तो सिंपल सा आपको क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा हार्ट वाला, आपको इस पर क्लिक करना है तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है इस तरह का टैग लगाने का। आपको इन पर से टिक हटा देना है और सेव कर देना है। आपका ये स्टॉक है जो वो आपका वॉच लिस्ट से हट जाता है। अब आप चाहते हैं एडिट वॉच लिस्ट बनाना तो आपको इस पर क्लिक करना है। आप चाहें तो अपना एडिट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर माइनस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से आसानी से अपना यानी कि वॉच लिस्ट से इसे हटा सकते हैं। अब आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर सिर्फ दो ही बैंकों को यहाँ पर वॉच लिस्ट में ऐड कर रखा है।
अगर आप चाहते हैं और भी वॉच लिस्ट बनाना तो सिंपल सा आपको यहाँ पर लाइनिंग मिलेंगी, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा क्रिएट न्यू वॉच लिस्ट का, आपको इस पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर उसका नाम देना होगा जो भी स्टॉक यानी कि आप यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि ऑयल वाला यहाँ पर हम सर्च करेंगे, यहाँ पर हम बनाते हैं ऑयल एंड गैस का, तो सिंपल सा आपको इस तरह से लिखना है। अब आप देखेंगे बैक जाएंगे तो अब आपका यहाँ पर यानी कि वॉच लिस्ट भी बन चुका है। अब आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड स्टॉक का, तो आपको इस पर क्लिक करेंगे और आपको मान लीजिए ऑयल से जुड़े हुए स्टॉक ऐड करने हैं तो आपको ऑयल क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने ऑयल इंडिया लिमिटेड का ऑप्शन है, जैसे कि जब आपको यहाँ पर से ऐड करने हैं आपको सिंपल से इस पर क्लिक करना है, ये आपके वॉच लिस्ट में ऐड हो जाता है। हम बात करते हैं इसके वाल्ट बास्केट के ऑप्शन के बारे में। दोस्तों वाल्ट बास्केट ऑप्शन क्या है इसके बारे में भी हम आपको थोड़ी डिटेल बता देते हैं। दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर वॉल्ट बास्केट के अंदर बहुत ही ज़्यादा पैसे वाले यहाँ पर आपको स्टॉक दिखाए जाते हैं। आप देखेंगे जैसे कि गैंट ऑफ इंडिया, यानी कि आपको इसका मिनिमम अकाउंट अमाउंट है जो एक हज़ार रुपये का है और इसमें आपको यहाँ पर सिक्स मंथ एट मंथ के अंदर आपको कितना रिटर्न मिलेगा वो भी देखने को मिलेगा। दोस्तों ये बहुत ही रिस्की होता है, अगर आप इस पर पैसा लगाते हैं तो आपको रिस्क भी बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके बाद स्मार्ट टर्म आप देखेंगे इसका एक ही यानी कि शेयर की कीमत पचास हज़ार रुपये, या फिर इनका कहें कि आपको स्टॉक है जो दस स्टॉक है और इनकी जो कीमत है वो आपकी पचास हज़ार रुपये होने वाली है। आपको आठ महीने के अंदर आपको पैंतीस परसेंट आपको यहाँ पर इंटरेस्ट मिलेगा। अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं इन्वेस्ट पर आपको क्लिक करेंगे, बास्केट वॉल्ट के अंदर आपको इस तरह का एक लोडिंग ऑप्शन आता है, थोड़ा सा लोड करेगा, आपको यहाँ पर इसके बारे में दिखाया जाता है। जैसे कि आपको देखेंगे स्मार्ट मोमेंटम मोमेंटम है जो आपको इसकी डेट दिखाई जाती है, इसके प्राइस दिखाए जाते हैं, एट मंथ के अंदर कितने प्राइस मिलेंगी, इन्वेस्टमेंट दिखाए जाते हैं, कुछ कंपनियों के नाम दिखाए जाते हैं जो कि इसके अंदर कितनी परसेंटेज में अपना पैसा लगा रखा है। इसके बाद यहाँ पर आपको सेगमेंट दिखाए जाते हैं, इनके कितना परसेंटेज चल रहा है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे नीचे तो आपको इसकी ग्राफिक दिखाई जाती है कि इसमें कितना ग्राफ देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये सारी चीज़ें देखने के बाद आपको ऑप्शन मिल जाता है इन्वेस्ट नाउ का, तो आपको इन्वेस्ट नाउ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको अपना पैसा भरना है, इसके बाद इन्वेस्ट नाउ कर देना है। दोस्तों इसके बारे में हम अलग से वीडियो बनाएंगे, अगर आप चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। आगे भी हम आपको इस तरह की जानकारी समय समय पर लाते रहेंगे। Thank you for watching this video.